देश में कोरोना मरीजों की संख्या में कल की तुलना में आज वृद्धि देखी गई। हालांकि मृतकों की संख्या में दो दिन में भारी कमी देखी जा रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार बीते 24 घंटे में कोरोना के 1150 नए मामले सामने आए, जो कि कल की तुलना में 175 अधिक है और इसी दौरान चार लोगों की मौत भी हो गई। स्वस्थ होने वाले लोगों की संख्या नौ सौ चौवन बताई जा रही है। बीते 24 घंटे के दौरान बीते शनिवार की अगर हम बात करें यानी कि 16 अप्रैल की, तो देश में नौ सौ पिचहत्तर नए मामले सामने आए तो चार लोगों की मौत हुई थी। देश में फिलहाल अब ग्यारह हजार पाँच सौ अट्ठावन सक्रिय मामले बचे हैं। देश में स्वस्थ होने की दर अट्ठानवे दशमलव छिहत्तर फीसदी है। भारत में अब तक कुल तिरासी करोड़ अट्ठारह लाख से ज़्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। पिछले 24 घंटे में भी तीन लाख पैंसठ हज़ार एक सौ अट्ठारह सैंपल के टेस्ट किए गए। दिल्ली में फिलहाल कोरोना डराने लगा है। दिल्ली में बीते 24 घंटे में कोरोना के चार सौ इकसठ नए मामले सामने आए और दो मरीजों की मौत हुई। ढाई महीने बाद संक्रमण दर बढ़ रही है। संक्रमण की दर पाँच दशमलव तैंतीस फीसदी दर्ज की गई। इससे पहले 25 फरवरी को 460 नए मामले मिले थे और 15 मार्च को दो मरीजों की मौत हुई थी। महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो बीते 24 घंटे में कोरोना के अट्ठानवे नए मामले सामने आए और इसी दौरान कोई भी मौत नहीं हुई, जो कि एक राहत की खबर है। हालांकि इससे एक दिन पहले राज्य में उनहत्तर मामले सामने आए थे और एक की मौत हुई थी। फिलहाल अब बात करेंगे जनपद सहारनपुर की, तो आपको बता दें कि जनपद सहारनपुर फिलहाल पूरी तरह से कोरोना से मुक्त है। ये दूसरा सप्ताह चल रहा है जब सहारनपुर में इन दिनों इन बीच में एक भी संक्रमण की पुष्टि नहीं हुई। सहारनपुर में कोरोना टीकाकरण की रफ्तार भी लगातार बढ़ती जा रही है। वयस्कों के द्वारा भी टीकाकरण में रुझान देखा जा रहा है। वहीं आपको बता दें कि जिस तरह से कोरोना महामारी से बचाव हेतु टीकाकरण की रफ्तार लगातार बढ़ रही है, मानो देश से भी कोरोना जल्द ही खत्म हो जाएगा। इसीलिए आप सभी सावधानी जरूर बरतते रहें। आज के लिए इतना ही। एक बार फिर हाजिर होंगे हम LATEST UPDATE के साथ।